नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। तो UP SI ASI की भर्ती आ चुकी है और सबसे ज्यादा बच्चों के एक ही सवाल है कि सर क्या ये O level के इक्विवेलेंट कौन सा मान्य होगा? जो जीओ आया था उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा, उसमें जो चीजें लिखी हैं वो मान्य होगा, या इनके नोटिफिकेशन में लास्ट में आप देखोगे तो लिखा है प्रशिष्टि तीन, जो आपके नोटिफिकेशन के साथ संलग्न नहीं किया गया है। तो इसका मतलब कि जो पिछले नोटिफिकेशन में इनकी प्रशिष्टि थी वो दो नंबर पे थी, ठीक है। तो इसका मतलब ये भूले हैं, उसको कहीं ना कहीं अभी लास्ट में निकालेंगे O level के इक्विवेलेंट। तो देखते हैं कि दोनों में क्या समानताएं हैं और डिफरेंसेस हैं, ये दिख चीजों को हम यहाँ पर क्लियर कर देंगे। और क्या आपका मान्य होगा चांसेस जो मैं बता रहा हूं, 95% चांस है कि यही O level के इक्विवेलेंट माना जाएगा उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड में, क्योंकि जो पिछला डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ, जो भी हुआ, उन सभी के एक्सपीरियंस को मैंने इकट्ठा किया है और आपके सामने मैं बताने जा रहा हूं। तो जो भी डाउट है आप सभी के इस वीडियो को जरूर देखिए और इसे अपने दोस्तों को शेयर भी करिए जिन्हें भी एसआई एएसआई के कोर्स से जुड़ना है। टीम Pariksha Plus उसका कोर्स स्टार्ट कर दी है, आप Pariksha Plus ऐप इंस्टॉल करिए, वहां से कोर्स से जुड़ सकते हैं। चलिए अगर हम बात करें कि O level के इक्विवेलेंट क्या होगा, तो अगर हम पुलिस भर्ती बोर्ड का जो एक तरह से आया था O level के इक्विवेलेंट, इसको अगर हम यहां पर देखें तो यहां ध्यान रखिएगा, यही आपको कहीं ना कहीं अभी मिलेगा, जल्दी ही इसका नोटिस आने वाला है आपके सामने, ये ध्यान रखिएगा। इसका नोटिस ये आपको जरूर मिलेगा, यही वाला नोटिस आपको मिलेगा जो यहां देख रहे हो। ये पिछले नोटिफिकेशन की दो नंबर पे था, इस बार दो नंबर प्रशिष्टि में आप देखोगे तो प्रमाण पत्र का वो दिया गया है कि कैसा होना चाहिए, जाति का, निवास का, इस टाइप का दिया है। ये वाला संलग्न नहीं किया गया था, तो जाहिर सी बात है ये अब आपको मिलेगा। तो इस बात को ध्यान रखिए कि इसमें क्या-क्या आपसे मांगा गया है, इस पर ध्यान दीजिए। सबसे बड़ी बात कि यहाँ समकक्ष निर्धारण बोला है कि बीएससी में कंप्यूटर साइंस एक विषय के रूप में तीन वर्ष रहा है, परंतु डिग्री बीएससी की मिली है, तो क्या O level के समकक्ष होगा? अगर आपका तीन साल, क्या बोला, कंप्यूटर साइंस एक विषय के रूप में तीनों साल, थ्री ईयर आपने कंप्यूटर साइंस पढ़ा है बीएससी में, कंप्यूटर साइंस आपने पढ़ा है और डिग्री आपको बीएससी की मिली है, तो घबराने की बात नहीं है, आप एलिजिबल होंगे, आप O level के ऊपर हैं, आप O level के ऊपर हैं मतलब आप इक्विवेलेंट हैं। बीएससी में कंप्यूटर साइंस एक विषय के रूप में अंतिम वर्ष में रहा है और डिग्री बीएससी की मिली है। अगर एक साल आपने अगर कोई कंप्यूटर साइंस पढ़ा है बीएससी में और डिग्री आपको बीएससी की मिली है, तो यह भी ध्यान रखिएगा कि बीएससी कंप्यूटर एक वर्ष तक O level भी एक वर्ष का कोर्स है, अतः ये दोनों कोर्स समकक्ष माने जाएंगे। ठीक है, यहां पर यह ध्यान है कि ये ऊपर है तो इसका मतलब समकक्ष नहीं होगा, क्या होगा, ये भी समकक्ष होगा। ठीक है, ये एकदम उसके बराबर है, ये उसके ऊपर है तो वो आहारता रखेगा।
तीसरे नंबर पॉइंट की बात करें तो बीएससी में अगर कंप्यूटर एप्लीकेशन, ये कंप्यूटर साइंस अगर एज ए सब्जेक्ट पढ़े हो और कंप्यूटर अगर एप्लीकेशन जैसे आप एमएस ऑफिस हो गया, पावर पॉइंट, इन सब का कोई एप्लीकेशंस पढ़े हो कंप्यूटर का, वो पढ़े हो विषय के रूप में और तीन वर्ष रहा है और डिग्री आपको बीएससी की मिली है, तो वो ओ लेवल के समकक्ष होगा, एकदम समकक्ष होगा, उसके ऊपर होगा, तो समकक्ष तो जाहिर सी बात है होगा ही होगा। अगर हम बात करें यहां पर कि बीएससी आपने कंप्यूटर एप्लीकेशन पढ़ा है, कंप्यूटर साइंस अलग हो गया, कंप्यूटर साइंस में आप प्रोग्रामिंग पढ़ सकते हो और भी चीजें पढ़ सकते हो, उसके पूरे विज्ञान। एप्लीकेशन में अगर आपने कोई कंप्यूटर का एप्लीकेशंस पढ़ा है, आपने माइक्रोसॉफ्ट पढ़ा है, चाहे कोई और डेटाबेस पढ़ा है, इस टाइप का एप्लीकेशंस कोई पढ़ा है कंप्यूटर का, तो वो चीजें। तो अगर बीएससी में आपने किसी एक विषय के रूप में आपने कंप्यूटर एप्लीकेशन को पढ़ा है और डिग्री आपको बीएससी की मिली है, तो आप ओ लेवल के बराबर हो, आप ओ लेवल के बराबर हो। बार बार ध्यान दीजिएगा मेरी बात को। ये प्रश्न बहुत होता है बच्चों का कि मैंने बीबीए किया है, है ना, तो बीबीए वाले बच्चे क्या ओ लेवल के इक्विवेलेंट माने जाएंगे? बीबीए वाले ओ लेवल के समकक्ष होते हैं? नहीं, ये आपका जो कोर्स होता है business administration of O level के समकक्ष नहीं है, ये आपके ओ लेवल के समकक्ष नहीं माना। अब आप कहोगे सर मैंने बीबीए में एज ए कंप्यूटर का एक पढ़ा है टैली ओली टाइप का, तो वो चीज आपका कंप्यूटर साइंस या कंप्यूटर एप्लीकेशन में नहीं आता है बच्चों। अगर आपने एज ए कंप्यूटर में कोई वहां पे पढ़ा है तो बीबीए में वो चीज आपका इक्विवेलेंट नहीं होता है कंप्यूटर एप्लीकेशन और कंप्यूटर साइंस के। तो ये बात ध्यान रखिएगा, बीबीए वाले बच्चे एलिजिबल नहीं होंगे। बीएससी आईटी ओ लेवल के समकक्ष है। अगर आपने बीएससी आईटी या बीएससी सीएस किया हुआ है, कंप्यूटर साइंस किया है, तो आप ओ लेवल के ऊपर हैं, तो आप समकक्ष होंगे। दूसरी बात कि क्या हमने, कई बच्चे कमेंट कल से कर रहे थे कि सर हम ट्रिपल सी या सीसीए हैं, तो ट्रिपल सी और सीसीए जो होता है वो सिर्फ सिक्स मंथ का कोर्स होता है, तो सिक्स मंथ का कोर्स आपका वैलिड नहीं माना जाएगा, ये ओ लेवल के समकक्ष नहीं होगा, ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद से अगर हम बात करें यहां पर, ये ध्यान रखिए, क्या आईटीआई से बावन सप्ताह का कोपा कोर्स ओ लेवल के समकक्ष होगा? एकदम। जब अगर आपने कोपा का कोर्स किया है आईटीआई से, तो ये आपका क्या होगा, ओ लेवल के समकक्ष होगा। एक वर्ष का कोर्स है आपका, ध्यान दीजिएगा, कोर्स अगर एक वर्ष का है कोपा का आईटीआई का, तो आप ओ लेवल के समकक्ष होंगे। अब अब यहां पर थोड़ी सी बात कर लिया जाए, ध्यान दीजिएगा मेरी बातों पर, बहुत जरूरी बात मैं बता रहा हूं, सभी लोगों का एक एक जो डाउट है वो क्लियर हो जाएगा, इसको देख लीजिए। एमएससी आपने cyber law security from IIT या ओ लेवल के समकक्ष होगा। अगर आप एमएससी साइबर लॉ सिक्योरिटी कर रहे हैं तो साइबर लॉ और सिक्योरिटी एक कंप्यूटर एप्लीकेशन का पार्ट होता है साइबर, तो वो ओ लेवल के काफी उच्च डिग्री होने के कारण ये मान्य है, ये ओ लेवल के समकक्ष माना जाएगा।
O level equivalent course from UP electronics, UP electronics के से आपने एक यूपी इलेक्ट्रॉनिक्स संस्था है उससे O लेवल के समकक्ष डिग्री होती है, वो अगर आपने किया है, ठीक है, और वो कोर्स एक साल की अवधि का है तभी वो मान्य होगा। यूपी इलेक्ट्रॉनिक्स से अगर आपने छह महीने का कोई कोर्स कर लिया जो कहा जाता है कि O लेवल का इक्विवेलेंट माना जाएगा, तो वो नहीं माना जाएगा, एक साल का होना चाहिए तभी वो मान्य होगा। अब प्राइवेट संस्था पे आते हैं, बच्चे बोले हैं सर हमने यहां से किया है, आकाश इंस्टीट्यूट फन, कौन सा इंस्टीट्यूट, सिमरन इंस्टीट्यूट, बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूट होते हैं, तो उन सब इंस्टीट्यूट से किया हुआ डिग्री मान्य होगा कि नहीं? अब मेरी बात यहां सुन लीजिएगा, आपका एक एक प्रश्न डाउट क्लियर हो जाएगा। पिछली बार ऐसे लोगों को डीवी से हटा दिया गया था, मेरी बात सुनिए, और कुछ एक्सेप्शन हुए हैं, मैं बताऊंगा, उस केस को भी बताऊंगा। क्या किसी प्राइवेट संस्था से कंप्यूटर एप्लीकेशन किया हुआ O लेवल के समकक्ष होगा? अगर आप किसी भी प्राइवेट संस्था से कोई कंप्यूटर एप्लीकेशन कर रहे हो तो यहां बोला है यह प्रमाण पत्र केंद्र राज्य सरकार द्वारा स्थापित मान्यता प्राप्त किसी बोर्ड, यूनिवर्सिटी, यूजीसी, एआईसीटीसी, इग्नू या नीलेट, डोएक द्वारा निर्गत है तथा किए गए कोर्स की अवधि एक वर्ष या उससे अधिक है तो यह O लेवल के समकक्ष माना जाता है। तो अब बच्चे बोलते हैं सर मैंने ADCA किया है सिमरन इंस्टीट्यूट से और उसमें लिखा रहता है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा मान्यता प्राप्त है और वहां पर रजिस्ट्रेशन नंबर दिया जाता है, तो वहां बच्चा आपको रजिस्ट्रेशन उस संस्था जैसे कोचिंग खोलती है ना उसका रजिस्ट्रेशन दिया जाता है, वैसे वहां पर भी दिया जाता है। लेकिन ये बात ध्यान रखिएगा, इस बार सभी जो पिछली बार भर्ती हुई है उसमें ये सिमरन और जो आपके ऐसे इंस्टीट्यूट होते हैं इनको बाहर कर दिया गया था। आपकी जो ADCA चाहे DCA कोई भी किए हो, वो अगर यूजीसी अप्रूव्ड मतलब किसी यूनिवर्सिटी से कर लिए, सपोज करो आपने गोरखपुर यूनिवर्सिटी, डीडीयू यूनिवर्सिटी से कर दिया, लखनऊ यूनिवर्सिटी आपको जो ADCA कोर्स करा दी, चाहे DCA कोर्स करा दी, इस प्रकार का कोर्स, चाहे आप किसी यूनिवर्सिटी से आपका जो है मतलब टेक्निकल यूनिवर्सिटी है जो आईसी एआईसीटीसी अप्रूव्ड है, उनसे आपने एक साल का कोई भी कंप्यूटर एप्लीकेशन कोर्स किया है, कोई भी कंप्यूटर का एक एप्लीकेशन कोर्स किया है और उसकी अवधि एक साल है और उसका मान्यता प्राप्त कहां से हो, यूजीसी से हो या एआईसीटीसी से हो या नीलेट से हो या गवर्नमेंट का कोई भी ऐसा बोर्ड जिसके द्वारा वो शिक्षा से संबंधित हो, और जैसे यूपी इलेक्ट्रॉनिक्स मैंने कहा ना, इन सब से हो, इनसे अगर आपको कहीं मान्यता प्राप्त मिला है तब आपकी डिग्री वैलिड होगी, ये ध्यान रखिएगा।
अब बोला क्या किसी प्राइवेट संस्था से डोएप, डोमा, ADCA, ADC, ADC, ADCA, ADCH, ADCP, DCA, DCF, DIT, dope, DST, DTP, MDC जितने कोर्स लिखे हैं, ADI, ADP, ADC, AITT, DISM, DST, PGDCA, ठीक है, ये सब लिखा है कि आपने अगर किसी भी PGDCA WD अलग होता है, अगर क्या ये O LEVEL के समकक्ष होंगे, तो मेरी बात बार बार ध्यान रखिएगा, यहां पर आपका नोटिफिकेशन में लिखा रहता है कि मान्यता प्राप्त संस्था, कोई ऐसा नहीं कि जिसका सिर्फ रजिस्ट्रेशन लिखा हो और वो अपने सर्टिफिकेट में लिखवा देते हैं कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा, उत्तर प्रदेश सरकार का किसी बोर्ड से, समझ रहे हो, किसी यूनिवर्सिटी से आप एफिलिएटेड हो, चाहे इन संस्थाओं से आप एफिलिएटेड हो, तब जाके होगा। ये ध्यान रखिएगा। अपने आप किसी एक इंस्टीट्यूट का रजिस्ट्रेशन नंबर मिल गया, इससे नहीं होता। ऐसे तो बहुत सारे रजिस्ट्रेशन नंबर खोल के बैठे हैं, तो तभी, और एक साल का कोर्स है तब आप O LEVEL के समकक्ष माने जा सकते हैं। ये डाउट हमेशा क्लियर कर लीजिएगा, ये ध्यान रखिएगा। अब सबसे बड़ा, पिछली बार बच्चे बोले सर मैंने राष्ट्रीय शिक्षा मिशन, जो आपका राष्ट्रीय कौशल मिशन वाले के तहत एक साल का कोर्स किया था, तो किसी का कानपुर में डीवी था, किसी का लखनऊ में था, तो लखनऊ वाले को डीवी से बाहर कर दिया, कानपुर वाले को एक्सेप्ट कर लिया। तो ये भाई देखो डिपेंड करता है डीवी की टीम पर, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए। जब वहां जैसा नोटिफिकेशन में लिखा है तो बाद में शायद वो बच्चे भी गए थे और प्रूफ लेकर गए थे तो उनको एक्सेप्ट किया गया था शायद, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। क्या किसी प्राइवेट संस्था से O LEVEL किया हुआ मान्य है? आप किसी प्राइवेट संस्था से आप O LEVEL करते हो, डिग्री ले मतलब जाते हो भर्ती वो लेने, तो उस प्राइवेट संस्था को ध्यान रखिएगा कि वो यूजीसी से अप्रूव्ड हो, एआईसीटीसी से अप्रूव्ड हो, या डिस्टेंस लर्निंग इग्नू से आप कोई O LEVEL या एक साल का कोर्स किए हो, इग्नू वाले भी माने जाएंगे, वैलिड माने जाएंगे, या नीलेट से आपको मिला हो डिग्री, तभी आप वो O LEVEL के इक्विवेलेंट मान्य होगा, समकक्ष माना जाएगा, कोई ऐसे वैसी संस्था से नहीं। अब आते हैं, क्या किसी प्राइवेट संस्था से पीडीसीए किया हुआ PGDCA वो मान्य होगा? PGDCA अगर आपने किया है और उसका जो एक तरह से बोला जाए जो आपको सर्टिफिकेट मिला है वो आपका यूजीसी या एआईसीटीसी या नीलेट अप्रूव्ड है, या कोई बोर्ड या यूनिवर्सिटी जो गवर्नमेंट से अप्रूव्ड है उसके थ्रू आपने किया है, ठीक है। होते हैं कुछ बड़े बड़े एनजीओ होते हैं जो भारत सरकार के द्वारा मान्यता प्राप्त होते हैं, राज्य सरकार के द्वारा एजुकेशनल इंस्टीट्यूट होते हैं, उनको मान्यता प्राप्त होता है। रजिस्ट्रेशन नंबर मैं बार बार बोला वो नहीं, ठीक है, जो अपने सर्टिफिकेट पर लिखकर बच्चों को पागल बनाते हैं वो वाले संस्था नहीं, वो PGDCA आपका मान्य होगा। अब रही बात कुछ और आती है PGDCA के साथ, उस पर भी मैं बात कर लूंगा कि PGDCA पीसीएम वाले ही मान्य होंगे। अगर आपने पीसीबी के साथ किया है PGDCA, क्योंकि बेसिकली जो मेन यूनिवर्सिटी होती है वो PGDCA में एडमिशन अगर आपने फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ पढ़ा है तभी लेती हैं। पीसीएम वाले जो इधर उधर से किसी तरह डिस्टेंस लर्निंग कर लेते हैं उनके लिए शायद पिछली बार डीवी में उनको नहीं लिया गया था, यह ध्यान रखिएगा। क्या किसी प्राइवेट संस्था से एक वर्ष या उससे अधिक अवधि का परंतु तीन वर्ष से कम अवधि का डिप्लोमा O level के समकक्ष माना जाएगा? तो आप बताओ, यहां साफ साफ बोला है कि किसी प्राइवेट संस्था से, लेकिन मेन होना चाहिए कि आपका इनसे आपका क्या होना चाहिए, मान्यता प्राप्त होना चाहिए। नीलेट, यूजीसी और डोएक से मान्यता प्राप्त होगा तभी मान्य होगा, इधर उधर संस्थाओं से मान्य नहीं होगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। जो आप कहते हो मैंने यहां से ADCA किया है, DCA किया है, तीन साल का कोर्स, किसी टेक्निकल इंस्टीट्यूट से, टेक्निकल इंस्टीट्यूट मतलब टेक्निकल यूनिवर्सिटी से, या कोई ऐसी संस्था जो बहुत बड़ी संस्था हो उसका गवर्नमेंट के द्वारा अप्रूव्ड किया गया, वो चीजें। प्राइवेट संस्था से तीन वर्ष का diploma, diploma in computer engineering. अब देना, अगर आपने प्राइवेट संस्था से जिन्हें डिप्लोमा किया है, डिप्लोमा इन कंप्यूटर इंजीनियरिंग किया है, तो समकक्ष मान्य होगा। अगर आपका डिप्लोमा जो है वो किसी बोर्ड के द्वारा यूजीसी या आईसीटीसी, इग्नू या नीलेट द्वारा निर्गत उक्त diploma in computer engineering, information technology या इलेक्ट्रॉनिक्स, कहने का मतलब अगर आप पॉलिटेक्निक्स, सीएस, आईटी और इलेक्ट्रॉनिक्स से हो तभी भी भर सकते हो। अगर आपने पॉलिटेक्निक प्राइवेट यूनिवर्सिटी से किया है तो वो भी यूजीसी अप्रूव्ड होता है, ठीक है, एआईसीटीसी अप्रूव्ड होता है, तभी भी आप फॉर्म भर सकते हो, आप O level के समकक्ष माने जाओगे। बस कौन कौन से ब्रांच, आईटी, सीएस और इलेक्ट्रॉनिक्स, यही पॉलिटेक्निक वाले माने जाएंगे। क्या राष्ट्रीय कंप्यूटर साक्षरता मिशन में किया हुआ डिप्लोमा O level के समकक्ष होगा? वही होगा जिनको गवर्नमेंट के द्वारा अप्रूव किया गया है, यूनिवर्सिटी, एआईसीटीसी, इग्नू और नीलेट के द्वारा जो मिलता है आपको सर्टिफिकेट, वही आपका मान्य होगा, समकक्ष होगा। यूपी डेस्को से किया हुआ डिप्लोमा आपका O level के समकक्ष होगा, एकदम सही है। यूपी डेस्को से अगर एक वर्ष की अवधि का है तो वो आपका मान्य होगा, समकक्ष होगा। क्या पीसीएम के एमसीए, पीसीएम के क्या किसी क्या किसी बिना पीसीएम के एमसीए किया हुआ व्यक्ति पात्र होगा? अगर बंदा एमसीए कर लिया है तो पीसीए से कोई मतलब ही नहीं है पीसीएम से, वो आपका कहीं ना कहीं O level से उच्च डिग्री है तो आप मान्य होंगे, ये ध्यान रखिएगा, बिना पीसीएम के आपने एमसीए किया है तो, ठीक है, <clears throat> ये ध्यान रखिएगा।
अब क्या किसी बिना पीसीएम के बीसीए किया हुआ व्यक्ति पात्र होगा? बीसीए तीन साल का कोर्स होता है, O level एक साल का होता है। तो पीसीएम आपका अगर बिना पीसीएम के भी आपने बीसीए किया है तो आप मान्य होंगे, ये ध्यान रखिए, आप O level के ऊपर रखते हैं। अब यहां पर PGDCA वालों के साथ लफड़ा हो जाता है थोड़ा सा। अब लफड़ा क्या हो जाता है, बोला है यहां पर कि क्या किसी बिना पीसीएम के PGDCA किया हुआ व्यक्ति पात्र होगा? PGDCA एक साल का कोर्स होता है, एक साल का कोर्स होता है और O level भी एक साल का कोर्स होता है, तो दोनों एक जैसे हैं, लेकिन इसके लिए आपको पीसीएम होना जरूरी है, क्योंकि O level के लिए पीसीएम चाहिए और ये जब एक साल का होता है तो ये भी एक साल का होता है, तो उसके लिए आपको क्या चाहिए, पीसीएम होना जरूरी है। ये ध्यान रखिएगा, पीसीबी वाले चाहे कॉमर्स वाले PGDCA किए हो तो आपको कहीं ना कहीं डीवी से बाहर कर दिया जाएगा। अब रही बात यहां लास्ट में देखिए क्या बोला गया है, इग्नू से, हाँ बोला है क्या माध्यमिक सांस्कृतिक शिक्षा परिषद लखनऊ या पूर्व माध्यमिक माध्यमा एवं उत्तर माध्यमा तथा इग्नू की बीसीए और एमसीए डिग्री किया हुआ व्यक्ति पात्र होगा। मतलब डिस्टेंस लर्निंग किए हो कहीं से भी उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा या इग्नू के डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम से, तो क्या वो वैलिड होगा? तो बोला इग्नू की बीसीए या एमसीए डिग्री तीन वर्ष के डिप्लोमा से ऊपर है, अतः बिना पीसीएम के बीसीए और एमसीए डिग्री क्या किया व्यक्ति पात्र होगा। ये ध्यान रखिएगा, डिस्टेंस लर्निंग वाले भी माने जाएंगे, यहां पर पात्र होंगे। ठीक है, ये चीजें आपको बता दिया। अब यहीं पर आपको गवर्नमेंट जो आपका जीओ आया था उत्तर प्रदेश शासन का, वो मैं आपको दिखा रहा हूं। यहां पर आप देखोगे लास्ट में क्या लिखा गया था, ये किसके लिए था, ये देखिए, इस बात को ध्यान दीजिएगा। अब हो सकता है पुलिस भर्ती बोर्ड अपना, देखिए मेन जो मेन मेन पॉइंट है ना सेम है, कुछ भी अलग नहीं है दोनों का, दोनों का सेम है, सब कुछ सेम है, जितना उन्होंने कहा है उतना इन्होंने भी कहा है। यहां पर देखो बोला गया है किसको किसको, प्रमुख सचिव विधान परिषद विधानसभा उत्तर प्रदेश, प्रधान निजी सचिव, मुख्य सचिव, मुख्य सचिव महोदय सूचनार्थ, यहां पर राजस्व परिषद उत्तर प्रदेश, और क्या क्या बोला है यहां पर किसको किसको भेजा गया है, सचिव उत्तर प्रदेश अधीनस्थ चयन सेवा आयोग लखनऊ और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग प्रयागराज। ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं हमको लग रहा है यूपी पीसीएस और यूपी ट्रिपल एससी के जिनमें O level मांगे जाते थे उनके समकक्ष आहारता के बारे में यहां पर जिक्र किया गया है। नहीं तो नोटिस जो एसआई एसआई की निकली है वहां पर उन्होंने इसका बात जिक्र जरूर किया होता कि जो आपका शासनादेश गवर्नमेंट का आया है उसको देख लीजिए। उन्होंने साफ साफ बोला है नोटिस में यूपीएसआई एएसआई के कि जो प्रशिक्षित तीन है, अभी दिया नहीं गया है नोटिस में, हो सकता है कुछ पॉइंट इसके भी इंक्लूड कर लिए जाएं उसमें अभी जो नया आए, लेकिन अभी जो पुराना वाला था मैंने उसके बिहाफ पे आपको बताया है। और ऑलमोस्ट ये ध्यान रखो दोनों में सिमिलरिटी है। जो ये जियो था उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट का, सेम इसमें भी वही चीज लिखा है जो आपको उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड के द्वारा निकाला गया था, समकक्ष आहारता। यहां पर भी साफ साफ लिखा है केंद्र राज्य सरकार किसी बोर्ड विश्वविद्यालय यूजीसी एआईसीटी नीलेट, सेम लाइन वहां पे भी मिली थी। दो एक मान्यता प्राप्त सरकारी निजी संस्था से एक वर्ष की अवधि का O LEVEL पाठ्यक्रम उत्तीर्ण हो, ठीक है, तब ये आप होगा। केंद्र राज्य सरकार के किसी बोर्ड विश्वविद्यालय यूजीसी एआईसीटीसी नीलेट डोएक से मान्यता प्राप्त सरकारी निजी संस्था से टेन प्लस टू के उपरांत कंप्यूटर में कम से कम एक वर्ष की अवधि का निम्नलिखित पाठ्यक्रम उत्तीर्ण हो। मतलब टेन प्लस टू के बाद अगर एक साल का आप गवर्नमेंट या यूजीसी या एआईसीटीसी अप्रूव्ड किसी संस्था से एक साल का कोर्स किए हो, ये फला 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 जो वहां पर दिया गया था कि प्राइवेट संस्था से अगर मैं ये ये कोर्स करता हूं, जैसे दो वेब दो में एडीसी ADCA, ये सब मैंने बताया ना, ये तभी मान्य होगा जब आपकी संस्था इनसे अप्रूव्ड होगी, विश्वविद्यालय यूजीसी एआईसीटीसी से अप्रूव्ड होगी तभी आपका मान्य। तो देखो सिमिलरिटी दोनों में है, तो कुछ भी चेंजेस होने के नहीं मिलेंगे, सब कुछ वही बोला, इतने इतने कोर्स हैं आपके, इन सभी कोर्स से अगर आपने किया है और आपका जो सर्टिफिकेट है वो क्या है, यूजीसी एआईसीटीसी या नीलेट से अप्रूव्ड है तभी आपका होगा। देखो यूपी डेस्को वहां पर भी मांगा था, यहां पर भी सेम है, यूपी डेस्को को माना गया है, वैलिड माना जाएगा। स्नातक स्तर पे वहां पर भी बोला था अगर बीएससी या स्नातक स्तर पर एक साल आपने अगर कोई कंप्यूटर एज ए कोर्स किया है, कंप्यूटर एप्लीकेशन या कंप्यूटर साइंस, तो आप वैलिड माने जाओगे। स्नातक स्तर पर एक विषय के रूप में कम से कम एक वर्ष कंप्यूटर साइंस या कंप्यूटर एप्लीकेशन रहा है तो आप क्या होगे, वैलिड हो, आप O LEVEL के समकक्ष माने जाओगे। ये ध्यान रखिएगा, कंप्यूटर साइंस या कंप्यूटर एप्लीकेशन सेम पॉइंट जो वहां दिया गया था वही चीज यहां पर दिया गया है, तो कोई भी परिवर्तन नहीं है, मैं इसीलिए दोनों को एक साथ दिखा रहा हूं। BSc IT, MCA, BTech, A level, B level, C level के कंप्यूटर कोर्स है ना, dash BCA, MCA, cyber law, cyber law वहां भी था, सिक्योरिटी, बीएससी में कंप्यूटर साइंस या कंप्यूटर एप्लीकेशन एक विषय के रूप में कम से कम किसी आ, कम से कम किसी एक वर्ष में रहा हो। कंप्यूटर साइंस या कंप्यूटर एप्लीकेशन अगर आपका कम से कम इनमें बीटेक, बीसीए, बीएससी या बीएससी आईटी तो आपका है ही है, लिखा ही है, लेवल के कंप्यूटर कोर्स, अगर आपका रहा है कंप्यूटर कोर्स, एक साल आपने पढ़ा है, तो आप O लेवल के समकक्ष माने जाओगे, जैसा वहां पर भी बोला गया था, ये ध्यान रखिएगा। ठीक, अब केंद्र राज्य सरकार के किसी बोर्ड विश्वविद्यालय से नीलेट से द्वारा मान्यता प्राप्त सरकारी निजी संस्था से हाई स्कूल के उपरांत कम से कम एक वर्ष की अवधि का कंप्यूटर डिप्लोमा किया हो। अगर आपने हाई स्कूल के बाद, इसमें एक पॉइंट निकाला गया यहां पर, हाई स्कूल के बाद अगर आपने इन संस्थाओं से मान्यता प्राप्त संस्था से आपने एक वर्ष का डिप्लोमा किया है तभी भी आप वैलिड माने जाओगे। यहां पर क्या बोला है कि नीलेट डोएक के मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय कंप्यूटर साक्षरता मिशन, यहां वहां पर भी बोला था कि कंप्यूटर में कम से कम एक वर्ष का अवधि पाठ्यक्रम उत्तीर्ण किया, सेम पॉइंट वहां भी था, राष्ट्रीय कंप्यूटर साक्षरता मिशन से अगर एक साल का किया है तो वो भी वैलिड होगा। आईटीआई बावन सप्ताह का COMPUTEROPERATOR कोपा आपने किया है तो वो भी वैलिड होगा, ये शासनादेश वाला है। तो सेम पॉइंट आपको यहां पर भी मिल रहा है जो वहां पर मिला था, ये ध्यान रखिएगा, सेम चीजें हैं। और यहां पर ध्यान दीजिए लास्ट पॉइंट जो बोला है, केंद्र राज्य सरकार किसी बोर्ड विश्वविद्यालय नीलेट से मान्यता प्राप्त सरकारी निजी संस्था से तीन वर्षीय डिप्लोमा, वही polytechnic, computer engineering, information technology, electronics engineering से अगर ये आपने डिप्लोमा किया है तो आप O लेवल के समकक्ष हो। तो दोनों ही O लेवल, जो जियो आया था उत्तर प्रदेश सरकार का और जो पुलिस भर्ती बोर्ड ने दिया था O लेवल के, दोनों सेम है, दोनों में बस लिखने का नजरिया अलग अलग है। अब जब जाओगे दोनों को मैच करेंगे तो दोनों आपके सेम है, कोई अंतर नहीं है। ये प्रश्न उत्तर के माध्यम से है और वहां साफ साफ लिख दिया गया है, दोनों में कोई अंतर नहीं है। लास्ट पॉइंट ये इसका बचा था ना, ये देखो लास्ट पॉइंट में क्या बोला है, इसमें लास्ट पॉइंट में आपसे क्या बोला है कि इंटरमीडिएट में भौतिक विज्ञान विषय है ना नहीं है, लेकिन गणित विषय के साथ डिप्लोमा इन कंप्यूटर इंजीनियरिंग तो क्या हम वैलिड होंगे? बोला ये अथवा गवर्नमेंट रजिस्टर इंस्टीट्यूशन से तथा कोर्स की अवधि तीन वर्ष या उससे अधिक है तथा यदि प्रमाण पत्र इनके इनके बोर्ड बोर्ड के द्वारा निर्गत है तभी आप मान्य होंगे, है ना। अगर आपका क्या गणित क्या बोला यहां पर, इंटरमीडिएट भौतिक विज्ञान विषय नहीं है लेकिन गणित है, आपका फिजिक्स नहीं है, गणित के साथ है और डिप्लोमा आप किए हैं कंप्यूटर इंजीनियरिंग में तो वो मान्य होगा। तो बोला है हाँ मान्य होगा जब वो अवधि तीन वर्ष या उससे अधिक है। तो वो कोर्स अगर तीन साल या तीन साल से अधिक है बिना पीसीएम के अगर आपने किया है, मतलब फिजिक्स आपने नहीं लिया है, केमिस्ट्री और मैथ रहा है, तब आपका कोर्स जो होगा कंप्यूटर जो आप, आपने पढ़ा है, कंप्यूटर इंजीनियरिंग पढ़ा है, वो कम से कम तीन साल या उससे अधिक का होना चाहिए। ये चीजें ध्यान रखिएगा, ये आपको बोला गया है। बाकी अगर आप एक साल अपने स्नातक में कंप्यूटर साइंस या कंप्यूटर एप्लीकेशन पढ़ा है तो आप O लेवल के समकक्ष हैं। बाकी ADCA, DCA जितने भी तमाम कोर्स आप प्राइवेट संस्था से किए हैं तो पहले आप ये खंगाल लें कि आपकी जो संस्था है वो डोएक अप्रूव्ड है या नहीं है। तो चलिए, ये जो डोए आपका O लेवल से रिलेटेड जो भी दिक्कतें थी मैंने आपको क्लियर कर दिया। अब कोई दिक्कत है, समस्या है तो आप कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं। यहां पर टीम Pariksha Plus के द्वारा एसआई और एएसआई का बैच चलाया जा रहा है। आप Pariksha Plus ऐप इंस्टॉल करके वहां से जुड़ सकते हैं। किसी प्रकार की कोई समस्या होती है तो दिए गए नंबर पर कॉल करिए। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए, जबरदस्त रहिए।